अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। इस वीडियो में भी हम लोग दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। देखिए ये जो आप लोगों का चैप्टर है वो Irfan Siddique का है। क्या नाम है? Irfan Siddique. इनकी दो गज़लें हैं। पहला जो गज़ल है वो चैप्टर नंबर 35 बन चुका है और दूसरा गज़ल जो है वो चैप्टर नंबर 36 है। मतलब ये दो गज़लें लिखे और दोनों को अलग अलग चैप्टर बना दिया गया है। ठीक है, तो इस बात से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि इन दोनों चैप्टर के राइटर कौन है, मुसन्निफ़ कौन है, तो वो है Irfan Siddique. ठीक है, अब ज़रा हम लोग Irfan Siddique के बारे में कुछ समझ लेते हैं, उनके बारे में जान लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को जानते ही हैं एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछता है तो उनके बारे में जानना ज़रूरी भी है। फिर हम लोग इन दोनों चैप्टर की तरफ चलेंगे, गज़ल की तरफ, फिर क्वेश्चन आंसर की तरफ चलेंगे हर बार की तरह। ठीक है, तो Irfan Siddique का असल नाम यानी कि रियल नेम जो है ना वो इरफान अहमद सिद्दीकी है। ठीक है, इनकी पैदाइश यानी कि इनका जन्म हुआ था 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को। कहाँ पे? बदायूं में। बदायूं का है, यूपी में है ना शायद, हाँ यूपी में होगा, देख लीजिएगा आप लोग। इनका ताल्लुक शेख सिद्दीकी ख़ानदान से था, मतलब इस किस ख़ानदान से बिलोंग करते थे? शेख सिद्दीकी ख़ानदान से। ठीक है, इनके वालिद का नाम मौलवी सलमान अहमद सिद्दीकी, जो एक वकील भी थे और शायर भी थे, शेर व शायरी भी किया करते थे इनके पिताजी। ठीक है, और इसीलिए Irfan Siddique भी है ना, ये भी बचपन से ही शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे। किस कितने साल की उम्र से? 9 साल की उम्र से Irfan Siddique शेर व शायरी करना स्टार्ट कर दिए थे। ठीक है, Irfan Siddique के दादा का नाम मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी। ठीक है, ये भी क्या थे? जो एक शायर थे और अपने वक्त के सर सैयद समझे जाते थे। मतलब यानी कि जो इनके दादाजी हैं मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी, वो एक शायर थे, यानी कि शेर व शायरी किया करते थे और वो अपने ज़माने के अपने वक्त के सर सैयद समझे जाते थे। ठीक है, Irfan Siddique उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में मैट्रिक और उन्नीस सौ पचपन ईस्वी में इंटरमीडिएट यानी कि इंटर और उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में बीए और उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में एमए किया है, पास किया है। देखिए मैं सब लाइन बाय लाइन लिख दी हूँ। ठीक है, उसके बाद से दिल्ली से मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा हासिल किया। Irfan Siddique दिल्ली से क्या किए? मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा हासिल किया। और उसके बाद उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुकूमत हिंद की इत्तलाआती सर्विस से वाबस्ता हो गए। यानी कि उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में हुकूमत हिंद यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इंफॉर्मेशन सर्विस में वो संबंध रिलेट हो गए और वहीं पर जॉब करना स्टार्ट कर दी। फिर उन्होंने जो आखिर में जॉब किया वो था नायब प्रिंसिपल के अहदे पर, मतलब आखिर में उन्होंने वाइस प्रिंसिपल के पोस्ट पर फायज़ हो गए और वहाँ पर जॉब किया। और वहाँ से रिटायरमेंट के बाद, सबकदोशी के बाद उन्होंने लखनऊ में सुकूनत इख्तियार कर ली, यानी कि वहाँ से रिटायर्ड हो गए, वाइस प्रिंसिपल के अहदे पोस्ट पर से वो हट गए, वहाँ के वहाँ से जॉब से उनका क्या हो गया, रिटायरमेंट मिल गया। तो फिर वो क्या हो गए, लखनऊ में आकर बस गए और फिर वहीं पर रहना स्टार्ट कर दिए। ठीक है, इनका एक मजमुआ दिया गया है आप लोगों के बुक में, मतलब किताब का नाम दिया गया है, क्या है उसका? दरिया, ये याद रखना है।
Irfan Siddique कालिदास के संस्कृत ड्रामा मालविका अग्निमित्रम का मालिका और अग्निमित्र के उन्वान से तर्जुमा किया है। यानी कि कालिदास का एक संस्कृत ड्रामा था, क्या नाम था उसका? मालविका अग्निमित्रम। इसको Irfan Siddique ने मालिका और अग्निमित्र के उन्वान से, टाइटल से उन्होंने इसका, इस ड्रामा का तर्जुमा किया है। ठीक है, उसके बाद से Irfan Siddique का इंतकाल हो गया, मतलब उनकी मौत हो गई 16 मार्च 2004 ईस्वी को ब्रेन ट्यूमर के मर्ज़ के वजह से। ब्रेन ट्यूमर हो गया था जिसकी वजह से उनका इंतकाल 16 मार्च 2004 ईस्वी को हो गया। तो ये हो गया आप लोगों का Irfan Siddique के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, अब हम लोग गज़ल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले गज़ल को पढ़ेंगे जो कि चैप्टर नंबर 35 है। इसका तशरीह मैं करती हूँ, पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा पहले गज़ल यानी कि चैप्टर नंबर 35 को देख लेते हैं। मैं आप लोगों के दरख्शा का बुक ले ली हूँ और देखते हैं कि कैसे Irfan Siddique इस गज़ल को लिखे हैं। इस गज़ल के पहले शेर में Irfan Siddique लिखे हैं, दस्ते असाए मुअज़्ज़ा गर भी उसी का है, गहरे समुंदरों में सफ़र भी उसी का है। इस पहले शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो लाठी है, इस लाठी से जितने भी कमाल होते हैं और इस दुनिया में जितने भी अजूबे होते हैं, अजूबा अजूबा चीज़ देखने को मिलता है, हैरत कर देने वाला चीज़ इस दुनिया में हम लोगों को देखने को मिलता है, वो सब किसके हाथ में है? वो सब खुदा की हाथ में। ये सारी चीज़ें खुदा ही करवाता है, सब अल्लाह ताला की देन है। गहरे गहरे समुंदर में सफ़र भी उसी का है, यानी कि गहरे समुद्रों में जो सफ़र किया जाता है वो सफ़र भी कौन करवाता है? खुदा ही करवाता है। ठीक है, तो ये सारी जो कमाल, ये जितना भी अजूबा इस दुनिया में देखने को मिलता है वो सब खुदा के हाथ में, वो सारा चीज़ अल्लाह ताला ही करवाता है। तेरा यकीन सच है मेरी चश्म एतबार, सब कुछ फसील शब के उधर भी उसी का है। इस दूसरे शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि ए मेरी आँख, तू जिन जिन चीज़ों को देख पा रही है, आँख को बोल रहे हैं कि ए मेरी आँख, तू जिन जिन चीज़ों को देख पा रही है और जहाँ तक देख पा रही है उसको तो खुदा ने बनवाया बनाया ही बनाया है, लेकिन जिन जिन चीज़ों को तुम नहीं देख सकती, मतलब जो बाउंड्री के बाहर है। अब मैं सोचूंगी कि यहाँ से मैं मंगल ग्रह को देख लूँ तो देख पाऊँगी? नहीं देख पाऊँगी। अब मैं जहाँ तक देख सकती हूँ वहीं पर देख, वहीं तक देख सकूँगी। अब यहीं से सोचूंगी मंगल ग्रह को देखने के लिए तो नहीं ना देख सकती। तो वही बोल रहे हैं कि जे मेरी ए मेरी आँख, तू जिन जिन चीज़ों को देख सकती है और जहाँ तक देख सक-, सकती है उसको तो खुदा ने बनाया ही बनाया है, लेकिन जिन चीज़ों को तुम नहीं देख सकती, जो बाउंड्री के बाहर है, उसको भी खुदा ने ही बनाया है। ठीक है, बस अपना अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं लोग, वरना सना भी उसी की है, सर भी उसी का है। इस तीसरे शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि बस लोग अपना अपना फ़र्ज़ अदा कर रहे हैं, नहीं तो इस ये बर्छी यानी कि तलवार भी उसी का है और सर भी उसी का है जिस पर तलवार चलता है, मतलब सर और तलवार दोनों उसी का है, बस हम लोग अपना अपना काम करते हैं और फ़र्ज़ अदा करते हैं। ठीक है, तेग सितम को जिसने अता की है मोहलतें, फ़रियाद कस्तगा में असर भी उसी का है। इस शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि जो जुल्म वाला सितम वाला तलवार है, उस तलवार को मोहलतें खुदा ने ही अता की है, उसको फुर्सत खुदा ने ही अता की है। और जो फ़रियाद करने वाले लोग हैं, जो लोग खुदा से दुआ मांगते हैं, फ़रियाद करते हैं, उनकी दुआ में असर डालने वाला भी खुदा ही है। ठीक है, मंज़र में जितने रंग हैं नए रंग उसी की है, हैरानियों में ज़ौक़ नज़र भी उसी का है। इस शेर में Irfan Siddique ये लिखे ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो मंज़र है, ये सीन, मंज़र मतलब दृश्य, सीन, इस दृश्य में जितने भी रंग है और जितने भी नरंग आ, मतलब आप लोग जितने भी अजूबे अजूबे देख रहे हैं और उसे देखकर जो हैरानी है, ये सारी चीज़ जो भी हम लोग एक्टिविटी करते हैं ये सब किसका है? खुदा का है। ये सब खुदा करवाता है। इस दुनिया में इस जो आप लोग देख पा रहे हैं, इस दृश्य में जो भी रंग देखते हैं, अलग अलग अजूबा देखते हैं, कमाल देखते हैं और उसे देखकर आप जो हैरान होते हैं, ये हैरान होना भी कौन करवाता है? खुदा ही करवाता है। ठीक है, मुजरिम मुजरिम हूँ और ख़राबा जा में अम्मा नहीं, अब मैं कहाँ छुपूँ कि यह घर भी उसी का है। इस शेर में Irfan Siddique ये कह रहे हैं कि मैं मुजरिम हूँ और मुझे कहीं मतलब सुकून नहीं मिल रहा है, वीरान शांति जगह पर जा जा रहा हूँ ना तो वहाँ पर भी मुझे सुकून नहीं मिल रहा है, मैं कहाँ जाऊँ, मतलब जहाँ भी जाकर छुपूँगा ना वो, वो सब जगह वो सारा चीज़ किसका बनाया हुआ है? खुदा का ही बनाया हुआ है। मैं कहीं पर भी जाकर छुप जाऊँ वो सारा चीज़ खुदा का ही बनाया है, मैं खुदा की नज़रों से नहीं छुप सकता। ठीक है, अब ये गज़ल का लास्ट शेर है, देखते हैं क्या लिखे है इसमें Irfan Siddique. ख़ुद को चिराग राह गुज़र जानता हूँ मैं, लेकिन चिराग राह गुज़र भी उसी का है। इस लास्ट शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि जो मैं अपने आप को मतलब रास्ते का चिराग समझता हूँ, मतलब मैं अपने आप को जो अपना समझता हूँ ना, वो खुद मैं अपना नहीं हूँ, वो भी खुदा का ही है, मतलब खुदा ने ही मुझको बनाया है, जो कि मैं अपने आप को अपना समझता हूँ, लेकिन मैं अपना नहीं हूँ, ये तो खुदा का है, ये जो मैं हूँ ये मैं खुदा का हूँ। ठीक है, तो ये देखिए लास्ट में आप लोगों का कंप्लीट हो गया। इसी के साथ गज़ल बहुत अच्छा तरीके से लिखे हैं Irfan Siddique. ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का पहला गज़ल कंप्लीट, तशरीह कर दी मैं, आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया। अब बात आती है दूसरे गज़ल की, चैप्टर नंबर 36 की। इसको मैं चलिए आप लोगों को इसका भी खुलासा कर दे रही हूँ, तशरीह कर दे रही हूँ। ठीक है, तो इस दूसरे गज़ल के पहले शेर में Irfan Siddique लिखे हैं, काम उस शिकवे तन्हाई से क्या चलता है, तू अकेला है कि दुनिया से जुदा चलता है। इस पहले शेर में Irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं, मतलब उन लोगों की बात की है जो हमेशा अपनी तन्हाई और अकेलापन का शिकवा शिकायत करते रहते हैं कि मैं अकेला हूँ, अकेले रहकर ये कैसे करूँ, कौन सा क्या क्या करूँ मैं। ठीक है, उनकी बात किए हैं। तो उनको ये बताना चाह रहे हैं जो अकेला, जो तन्हा है, अकेला है और वो हमेशा अपने अकेलापन और तन्हाई का शिकवा शिकायत करते रहते हैं। उनको मालूम होना चाहिए कि वो उस दुनिया में सिर्फ वही नहीं है जो अकेले हैं, इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो अकेले हैं, तन्हा हैं और वो अपना काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उन्हें अप, तो उन्हें अपने अपने अकेलापन का शिकायत नहीं करना चाहिए, ठीक है। रंग आसान है पहचान लिए जाते हैं, देखने से कहीं खुशबू का पता चलता है। इस दूसरे शेर में irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि रंग को देखकर तो पहचानना आसान है। मान लीजिए कोई फूल है, फ्लावर है, उसको देखकर तो आप लोग रंग की पहचान कर सकते हैं वो कि किस कलर का है, लेकिन अगर उसकी खुशबू की पहचान करनी है तो आप लोग देखकर नहीं पहचान सकते हैं। तो इस शेर के जरिए irfan Siddique हम लोग को ये मैसेज और ये बताने की कोशिश की है कि किसी भी इंसान की पहचान उसके चेहरे से नहीं करनी चाहिए, उसके काबिलियत और हुनर को देखकर करनी चाहिए, ठीक है। क्या पता उसका चेहरा अच्छा ना हो लेकिन उसके हुन, उसके अंदर हुनर कूट कूट कर और काबिलियत कूट कूट कर भरा हो, ठीक है। लहर उठे कोई दिल में तो किनारे लग जाए, ये समुंदर है या हुक्म हवा चलता है। इस शेर में irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि जब हमारे दिल में लहर उठता है ना तो बाकी सभी चीज़ें किनारे लग जाती हैं, ठीक है। मेरे दिल में किसी चीज़ का लहर उठता है, ठीक है, तो जितनी भी चीज़ें होती हैं उन सभी चीज़ों को मैं भूल जाता हूँ, वो सब किनारे लग जाती हैं। और ये दिल है, ये एक ऐसा समंदर है जहाँ पर सिर्फ हवा का हुक्म चलता है, जिधर हवा बहेगी उधर ही समंदर क्या होगा, उधर ही जाएगा, ठीक है, उसकी लहर उधर ही जाएगी, ठीक है। पाँव में खाक की जंजीर पड़ी है कब से, हम कहाँ चलते हैं नक्शे कफ़े पा चलता है। इस शेर में irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि हमारे पाँव में कब से खाक की जंजीर यानी कि मिट्टी की जंजीर पड़ी हुई है, हम कहाँ चलते हैं, ये तो हमारा पाँव का निशान चलता है, मैं खुद नहीं चलता हूँ, मेरे पाँव का निशान चिन्ह चलता है, सिंबल, ठीक है। शहर दर शहर रवा है मेरी फरियाद की गूंज, मुझसे आगे मेरा रहवार सदा चलता है। इस शेर में irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि शहर दर शहर यानी कि एक शहर से दूसरे शहर में जो है मेरी फरियाद की गूंज सुनाई पड़ रही है, ठीक है। मेरी माँ जो मैं जो भी मांग रहा हूँ उसकी गूंज सुनाई पड़ रही है और मेरी जो फरियाद है वो मुझसे आगे निकलते जा रही है, मतलब मेरे से तेज़ दौड़ रही है, मैं पीछे पीछे हूँ और मेरी फरियाद आगे आगे चल रही है, ठीक है। अब ये लास्ट शेर है दूसरे गज़ल का। उस खराबे में भी हो जाएगी दुनिया आबाद, एक मामूरा पसे सीले बला चलता है। इस लास्ट शेर में irfan Siddique ये बताना चाह रहे हैं कि ये जो दुनिया है एक दिन खंडर बन जाएगी, लेकिन खंडर बनने के बाद फिर से ये आबाद होगी। जिस तरह मतलब एक ज़मीन होता है और वहाँ पर घर बनाया जाता है और वो घर एक दिन क्या हो जाता है, टूट जाता है, खंडर हो जाता है और फिर उसको मतलब वो उसी तरह छोड़ थोड़ा ना दिया जाता है, फिर उसको हटाकर फिर उस पर नया घर बनवाया जाता है। बिल्कुल उसी तरह ये जो दुनिया है हमारी एक दिन खंडर हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगा और फिर वहाँ पर फिर से नई दुनिया आबाद होगी, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का ये जो दोनों गज़ल है चैप्टर नंबर 35 और चैप्टर नंबर 36, इसका तशरीह कंप्लीट होता है। अब ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को भी देख लेते हैं फटाफट।
देखिए स्टार्ट होता है आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से। सबसे पहला सवाल है, Irfan Siddique कब और कहाँ पैदा हुए? तो Irfan Siddique कहाँ पैदा हुए थे? 8 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी को बदायूं में। तो ऑप्शन नंबर ए है अलिफ, ठीक है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी बदायूं में लगा दीजिएगा। दूसरा सवाल है, Irfan Siddique का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से था? तो शेख सिद्दीकी ख़ानदान से था, तो ऑप्शन नंबर ए में है ये शेख सिद्दीकी, लगा दीजिएगा। तीसरा सवाल है, Irfan Siddique ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में, ऑप्शन नंबर बी में है, बे लगा दीजिएगा, ठीक है। चार नंबर सवाल है, मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी अपने ऐद के सर सैयद समझे जाते थे, ये Irfan Siddique के कौन थे? तो मौलवी इकराम अहमद शाद सिद्दीकी दादा थे, तो ऑप्शन नंबर ए अलिफ लगा दीजिएगा, दादा। पाँच नंबर सवाल है, Irfan Siddique ने मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा कहाँ से हासिल किया? मास कम्युनिकेशन में डिप्लोमा उन्होंने दिल्ली से हासिल किया था, तो दिल्ली हो गया, ठीक है, दिल्ली ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। अब बात आती है मुख्तसर तरीन सवालात की, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Irfan Siddique का इंतकाल किस मर्ज़ के वजह से हुआ? तो वो ब्रेन ट्यूमर के वजह से हुआ, ठीक है। दूसरा सवाल है, Irfan Siddique का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो कब हुआ था? दो हज़ार चार ईस्वी को, और वो लखनऊ में ही उनका इंतकाल हुआ था, ये आप लोग लिख लीजिएगा, क्योंकि वो लखनऊ में जाकर बस गए थे तो उनका इंतकाल लखनऊ में ही ना होगा, ठीक है। तीन नंबर सवाल है, Irfan Siddique के मजमुए किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए? तो Irfan Siddique का जो मजमुआ है दरिया, दरिया नाम से शाये हुआ, तो ये आप लोग लगा दीजिएगा, ठीक है। चार नंबर सवाल है, Irfan Siddique मुलाजमत से सबकदोश होने के बाद कहाँ सकूनत पजीर हुए? तो अपने मुलाजमत से सबकदोशी के बाद उन्होंने लखनऊ में सकूनत इख्तियार कर ली, ठीक है। पाँच नंबर सवाल है, Irfan Siddique ने कालिदास के ड्रामा मालविका अग्निमित्रम का तर्जुमा किस नाम से किया? तो किस नाम से किया था? मालविका अग्निमित्रम का तर्जुमा मालिका और अग्निमित्र के नाम से किया था, ठीक है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Irfan Siddique की गज़ल गोई की खसूसियात बयान कीजिए। Irfan Siddique कैसे अपनी गज़ल को लिखा करते हैं, उनकी खसूसियात यानी कि फ़ीचर्स, विशेषता को बताना है, ठीक है। आप लोग इसको थोड़ा लंबा चौड़ा कर कर लिखिएगा। दूसरा सवाल है, दूसरी गज़ल के दूसरे शेर की तशरीह कीजिए। ये जो आप लोगों का दूसरा गज़ल है, इसमें जो आप लोगों का दूसरा शेर है उसका तशरीह करना है। दूसरा शेर क्या है मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। रंग आसान है, पहचान लिए जाते हैं, देखने से कहीं खुशबू का पता चलता है, इसका आप लोगों का तशरीह करना है। तो मैं ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ, आप लोग कर लीजिएगा। तीसरा सवाल है, पहली गज़ल का तनकीदी जायज़ा लेना है। ये जो आप लोगों का पहली गज़ल है, इसको आप लोगों को पढ़कर और समझकर आप लोगों को क्या अच्छा लगा और क्या अच्छा नहीं लगा, ये आप लोगों को लिखना है, ठीक है। चार नंबर सवाल है, दर्ज ज़ैल शेर की तशरीह कीजिए, ठीक है। यहाँ पर शेर दिया है, उस खराबे में भी हो जाएगी दुनिया आबाद, एक मामूरा पसे सीले बला चलता है। इस ये जो शेर है इसका तशरीह कर देना है आप लोगों को। चार नंबर सवाल है, Irfan Siddique के हालात ज़िंदगी बयान कीजिए। ये चार नंबर और लास्ट सवाल था। Irfan Siddique के हालात और ज़िंदगी के बारे में आप लोगों को उनके बारे में लिख देना है, थोड़ा लंबा चौड़ा लिखिएगा, तवील सवालात है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो इसी के साथ आप लोगों का ये जो दोनों चैप्टर है, चैप्टर नंबर 35 और चैप्टर नंबर 36, ये दोनों चैप्टर क्वेश्चन आंसर के साथ और तशरीह के साथ कंप्लीट होता है। ठीक है, अब अगले वीडियो में हम लोग अगले चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। अब आप लोग मंजिल के बहुत करीब है क्योंकि 36 चैप्टर आप लोगों का कंप्लीट हो गया और टोटल 38 अड़तीस चैप्टर है। ठीक है, अब आप लोग 36 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं तो दो चैप्टर और बचा है, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है, वो तो बाएं हाथ का खेल है। ठीक है, तो इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए, वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।